Hello students, I am Gajendra Sharma. Welcome to Adda247 school. In this video we are going to discuss heat, internal energy and work, first law of thermodynamics, specific heat capacity. इससे पहले अगर मैं बात करूं जो हम लोगों ने पिछले लेक्चर के अंदर कवर किया है, तो हम लोगों ने चैप्टर नंबर जो हमारा ये 12 है thermodynamics, इसको हम लोगों ने स्टार्ट किया। स्टार्ट करने के बाद में हम लोगों ने सबसे पहले जाना कि हमारा thermodynamics क्या होता है। thermodynamics के अंदर हम लोगों को पता लगा कि ये क्या करता है, एक रिलेशनशिप बिल्ड करता है हमारे जितने भी उसके अंदर क्वांटिटीज हैं। लाइक हम लोग बोल सकते हैं कि सर heat, सेकंड मास हुआ, थर्ड हमारा क्या हुआ कि सर टेम्परेचर हुआ, एनर्जी हुआ। इनके बीच में क्या कर रहा है, एक रिलेशनशिप बिल्ड होती है, उसको हम लोग बोल देते हैं thermodynamics. उसके अलावा फिर हम लोगों ने जाना कि हमारा थर्मल इक्विलिब्रियम होता है वो हमारा क्या होता है। उसके अंदर पहले हम लोग बात करें तो सब हम लोग जानते थे कि सर हम लोग जब heat होता है यानी कि हमारे जब भी लेवल के अंदर कोई भी डिफरेंस होता है और जब वो लेवल इक्वल हो जाता है तो वो हमारी क्या होती है, इक्विलिब्रियम की कंडीशन होती है। बट हम लोगों ने पिछले लेक्चर के अंदर जाना कि अगर हमारे पास कोई भी सिस्टम है वो आइसोलेटेड है और उसके अंदर टाइम के रिस्पेक्ट में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, उसको हम लोग बोल देते थे उसकी इक्विलिब्रियम की कंडीशन। फिर हम लोगों ने देखा कि सर हमारा जो ये जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics है वो क्या होता है, यानी कि अगर मेरे पास कोई ए है, ए से बी में हीट ट्रांसफर हो रही है, बी से सी में हो रही है, यानी कि हम लोग सीधा सीधा बोल सकते हैं कि सर ये हमारा वही है कि हम लोग बोलते हैं, एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कि सर ए की वैल्यू बी के बराबर है, बी की वैल्यू सी के बराबर है, तो हम लोग बोलेंगे ए का क्या है, सी के बराबर ही वैल्यू होगा, वो हमारा होता है। सर इसको हम लोगों ने देखा जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics में। अब चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं heat की बात करता हूं, heat हमारी क्या होती है। तो सबसे पहले देखिए heat को आप दिमाग में लेके आते हो तो heat का मतलब क्या हुआ सर, heat का मतलब है कि मुझे कैसे पता लगेगा कि वहां पे टेम्परेचर से रिस्पेक्ट में हम लोग कैसे बात करें। मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, देखिए मेरे सामने क्या रखा हुआ है, कोई भी एक कप रखा हुआ है, लाइक मुझे नहीं पता कि वो ठंडा है या गर्म है, बट मुझे इतना पता है कि जैसे मैं उसको टच करूंगा मुझे महसूस हो जाएगा कि वो गर्म है या ठंडा है। कैसे कि सर सामने ये रखा हुआ है, इसको मैंने छुआ, छूने पर पता लगा कि यार ये तो बहुत गर्म है। कैसे पता लगा कि सर हमारी जो हाथ की हीट एनर्जी है और सामने वाले की एनर्जी है, उन दोनों को जब मैंने कंपैरिजन किया और तो मुझे मिला कि सामने वाले का क्या है, मेरे से ज़्यादा एनर्जी है, और एनर्जी ज़्यादा होने की वजह से क्या हुआ कि वो मुझे क्या लगा, हॉट लगा। क्लियर बात है। और सेकंड क्या हुआ कि जब मैंने उसको छुआ और छूने पे मुझे लगा कि सर वो क्या है, कोल्ड हमें महसूस हुआ। अब कोल्ड का मतलब क्या हुआ कि सर मेरी एनर्जी उसके कंपैरिजन में ज़्यादा है, इसलिए मुझे क्या लगा, कोल्ड महसूस हुआ। क्लियर बात हुई। ये हमारी होती है heat की जब मैं बात करता हूं। एग्जाम्पल देख लीजिए, यहाँ पे क्लियर कट लिखा हुआ है कि temperature is a marker of the hotness of a body, It determines the direction of the flow of heat when two bodies are placed in the thermal contact. अब थर्मल कॉन्टैक्ट का मतलब क्या हुआ, देखिए सबसे पहले मैं बोलता हूं कि सर मेरे पास क्या है, एक एग्जांपल ये है कि इसके अंदर मेरी क्या है, कोई भी वाटर, मैं वाटर का एग्जांपल सबसे ज़्यादा लेता हूं क्योंकि उससे हम लोग इजीली समझते हैं। ये मेरी क्या पानी की टंकी है, इसके अंदर से मैंने एक होल लगाया और इसको कनेक्ट कर दिया है दूसरे वाले से। अब ये कब तक लेवल चलेगा सर? जब तक ये चलेगा, यहाँ पे ट्रांसफर होगा, जब तक कि दोनों का लेवल इक्वल ना हो जाए। क्या वो दोनों का इक्वल ना हो जाए? अगर दोनों का इक्वल हो जाएगा तो सर ये क्या हो जाएगी, थर्मल इक्विलिब्रियम की कंडीशन हो जाएगी, यानी कि सर ये क्या है, इक्विलिब्रियम हमारा इसके अंदर आ जाएगा। अब थर्मल की बात है तो मैं बोलता हूं कि सर यहाँ पे हमारी जो heat रखा हुआ है, लाइक मेरा ये है, इसके अंदर क्या है कि मैं बोलता हूं हंड्रेड मेरे पास इसके अंदर कुछ है, ठीक है, हंड्रेड है, और यहाँ पे कितना है, ट्वेंटी है। तो सर ये कब तक ट्रांसफर करेगा, जब तक इन दोनों की वैल्यू बराबर ना हो जाए। जब तक इन दोनों की वैल्यू बराबर ना हो जाए, यानी कि सर साठ साठ जब तक ये बराबर नहीं होंगे तब तक इसके अंदर heat ट्रांसफर होगी। ये हमारी क्या होती है सर, इसके अंदर हम लोग बोलते हैं कि हॉटनेस हम लोग कब बोलेंगे, जब सामने वाला मेरे से ज्यादा है और जब मैं उसको हाथ लगा रहा हूं तो वो मेरे को क्या है, हॉट दिखाई देगा, यानी कि टचिंग से हमें पता लग गया। क्लियर हुआ? अब देखिए आगे, आगे हम लोग बोलते हैं कि heat flows from the body at higher temperature. भाई heat कहां से होगी, हायर टेम्परेचर से ही होती है, ये तो है नहीं कि लोअर टेम्परेचर हायर में जाएगी, बिल्कुल नहीं जाएगी। तो क्या हुआ, heat flow from the body at higher temperature to the one at lower temperature. The flow stop when the temperatures equalize or the two bodies are in thermal equilibrium. यही चीज तो मैंने आप लोगों को समझाया कि सर सबसे पहले कि हमारा जो ट्रांसफर है वो कब तक होता रहेगा, ट्रांसफर हमारा तब तक होता रहेगा जब तक कि दोनों का लेवल इक्वल ना हो जाए। यार एक चीज बताइए, दो मेरे पास लोग हैं, एक के पास बीस रुपए है, एक के पास सौ रुपए है। क्लियर बात हुई? अब उन दोनों को मुझे इक्वल लेके आना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा सर, ऐसी कंडीशन लेनी पड़ेगी कि जब मेरा दोनों इक्वल हो जाए, लाइक मुझे इस वाले से पैसा लेके दूसरे वाले को देना पड़ेगा, और जब दोनों इक्वल हो जाएंगे तो इक्विलिब्रियम की कंडीशन हो जाएगी। क्या हो जाएगी? इक्विलिब्रियम की कंडीशन हो जाएगी। तो ये हमारे पास हुआ। अब हम लोग और क्या बोल सकते हैं, the concept of internal energy of a system is not difficult to understand. We know that every bulk system consist of a large number of molecules. अब बात आ गई है सर, ये मॉलिक्यूल्स की बात क्या है, ये internal energy क्या होती है। तो एक चीज मुझे बताओ भाई कि हम लोग जब भी एनर्जी की बात करते हैं, एनर्जी की बात करते हैं, लाइक मैं एनर्जी को ई से डिनोट कर देता हूं, तो एनर्जी हमारी क्या हो सकती है सर? एनर्जी के अंदर अगर वो मोशन के अंदर है तो काइनेटिक एनर्जी हो सकती है, बिल्कुल बात सही है सर, काइनेटिक एनर्जी हो सकती है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो सर उसके पास पोटेंशियल एनर्जी हो सकती है, सही बात है, पोटेंशियल एनर्जी भी हो सकती है। और तीसरा उसके पास क्या हो सकता है सर, उसके पास होता हो सकती है internal energy. और क्या है, internal energy जो होती है, क्या होती है, internal energy होती है। और ये किसकी वजह से होती है सर, मॉलिक्यूल्स की वजह से होती है। क्या होती है, मॉलिक्यूल्स की वजह से होती है, जिसको हम लोग बोल देते हैं internal energy. यानी कि सर सिस्टम के अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं, देखो चल रहा है तो क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी, और उसके अलावा पोटेंशियल एनर्जी हमारी हुई अगर कोई भी हाइट है मेरे पास, ठीक है। लाइक कैसे कि सर मेरे पास क्या है, ये कंटेनर है, ठीक है, ये एच हाइट पे है, तो इसके अंदर क्या होगी सर, पोटेंशियल एनर्जी। क्लियर बात हुई। और ये मूव कर रहा है, क्या कर रहा है बेटा, मूव कर रहा है, ये मूव कर रहा है, तो मूव करेगा तो काइनेटिक एनर्जी। क्लियर है कि सर मूव कर रहा है तो काइनेटिक एनर्जी। अब इसके अंदर भी तो कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स हैं, वो मॉलिक्यूल्स क्या कर रहे हैं, डांस कर रहे होंगे इधर से उधर, इधर से उधर, इधर से उधर, तो वो मूवमेंट कर रहे हैं, तो सर उनकी वजह से क्या होगी, internal energy. क्या होगी, उनकी वजह से क्या होगी, internal energy होगी। तो ये हमारी क्या होती है, एनर्जी की मैं बात करता हूं। अब मेरा कोई भी चीज अगर रेस्ट पे है, थोड़ा सा दिमाग में लगाना कि सर रेस्ट पे है, अगर रेस्ट पे है तो रेस्ट पे होने की वजह से क्या होगा सर अगर रेस्ट पे है तो उसकी वजह से क्या होगा, ये हमारी जीरो हो जाएगी, और उसके अलावा जो अगर वो कहीं ग्राउंड पे रखा हो तो ये पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो, यानी कि हमारे पास क्या बच जाएगा, ये हमारी बच जाएगी आई ई, internal energy हमारे पास बच जाएगी। और जब मैं आइडियल गैसेस की बात करता हूं, किसकी बात करता हूं बेटा, आइडियल गैसेस की जब मैं बात करता हूं तो आइडियल गैसेस के केस में वो हमारे क्या होती है, रेस्ट होती है और उसके अंदर कोई भी फील्ड नहीं होता है। क्या है, कोई भी फील्ड हमारा नहीं होता है, यानी कि सर सीधा सीधा हम लोग बोलेंगे कि उसके अंदर क्या होती है, internal energy होती है। क्या होती है, internal energy हमारी होती है, ये हमारी इसके अंदर होती है। अब बात आती है कि सर और हम लोग कैसे इसको देख सकते हैं, तो देखिए मैंने जो वहां पे लिखाया है स्टेटमेंट, जो चीजें मैंने वहां लिखी है वही चीज यहां पे है। देखिए internal energy is a simplify the sum of the kinetic energy, potential energy of these molecules. भाई देख लीजिए internal energy क्या है, is simplify the sum, ये हमारा सम है। आगे बोला है internal energy is the the sum of molecular kinetic energy and the potential energy in the frame of reference relative to which the centre of mass of the system is rest. ये लो भाई रेस्ट की बात आ गई है, मैंने वहां पे बताया। Thus it includes only the resolved energy associated with the random motion of the molecules, random motion of the molecules of the system. We denote the internal energy of a system by U. अब ये क्या है, रैंडम मोशन की वजह से जो चीज मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है वो चीज मैंने यहाँ पे आप लोगों को इजीली समझा दिया, इजीली मैंने क्या किया, कनेक्ट करा दिया, क्योंकि लिखी हुई चीजें ज्यादा जल्दी समझ में नहीं आती है जितना ज्यादा हम लोग चीजों को प्रैक्टिकली समझते हैं। क्या करते हैं, प्रैक्टिकली हम लोग चीजों को समझते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है भाई, याद हो गया? अगर याद हो गया तो अब चीजों को कनेक्ट करिएगा यहां से, यहां से चीजों को कनेक्ट करिए आगे से, जिससे क्या है आपको और सारे कॉन्सेप्ट बूस्ट हो जाएंगे। कैसे देखिए, अब मेरे पास है कि सर डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसे निकलेगी। सबसे बड़ी बात डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसे आएगी, थोड़ा सा सोचना डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए कि सर ये मेरा क्या है, यहाँ पे वर्ड्स हम लोग जब भी इसको डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करते हैं, जब न्यूमेरिकल्स की बात आती है, इसको हम लोग डिनोट कर देते हैं एफ से, और एफ को जो हमारी वैल्यूज होती है ये हम लोग अलग अलग लेते हैं। लाइक हम लोग बोल सकते हैं मोनो एटॉमिक आइडियल गैस मेरे पास हो, या मेरे पास डायएटॉमिक आइडियल गैस हो, या मेरे पास पॉली एटॉमिक आइडियल गैस हमारे पास हो। अब ये क्या है sir, mono atomic ideal gas है। अब मोनो एटॉमिक आइडियल गैस है बेटा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर मैं बोलता हूं कि मेरे पास कोई भी एटम है वो इस तरफ भी मूव कर सकता है, वीएक्स में भी कर सकता है, लाइक इस तरफ भी मूव कर सकता है और इस तरफ भी मूव कर सकता है। ठीक है, ये हमारा क्या है वी वाई और ये क्या हो जाएगा बी जेड। ठीक है, वी जेड हमारा हो गया, क्या हो गया वी जेड हमारा हो जाएगा। तो सबसे पहले देखिए सर मैं इसको डिनोट कर रहा हूं एफ से, और यहां से क्या हो जाएगा इसके अंदर सर हम लोग क्या बोलेंगे कि सर ये हमारी क्या हो जाएगी we x, ये हमारी क्या है वी वाई और वी जेड।
अब मेरे को एक चीज़ बताओ, इसके अंदर मुझे अगर एनर्जी निकालनी है, क्या करनी है बेटा, इसके अंदर एनर्जी निकालनी है तो कैसे निकलेगी? यहाँ पर हमारी जो टोटल एनर्जी होगी, एनर्जी की मैं बात करता हूँ तो किसके इक्वल होगी, यू के, और यू के हमारी क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी। भाई क्लियर है नहीं है? क्लियर है नहीं है? मोशन की वजह से काइनेटिक एनर्जी होगी। अगर ये यू है, ई है हमारे पास काइनेटिक एनर्जी, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि सर ये जो ई होगा ये इक्वल्स टू होगा यू के, और ये हमारी काइनेटिक एनर्जी होती है, क्या होती है, half M V square. Like हम लोग बोलते हैं कि सर यहाँ पे हम लोग बात करें तो क्या हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर, कौन सा एक्स के रिस्पेक्ट में, प्लस में हमारा क्या हो जाएगा one upon two M V Y square plus one upon two M Y Z का स्क्वायर। आपको याद रखना ये आपके सिलेबस में पार्ट नहीं है, इसका डेरिवेशन नहीं है, बट मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूं जिससे क्या न्यूमेरिकल आईआईटी जेई वगैरह में कहीं भी आप लोग सॉल्व करते हो तो आप लोगों के काम आने वाला है। ये डिग्री ऑफ फ्रीडम आप लोगों के उसमें पार्ट में नहीं है जिसका डेरिवेशन की जो बात कर रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज़ मुझे बताइए, अगर ये मूव करेगा, अगर ये मूव करेगा तो सर इसकी मूव होने की वजह से इसकी रोटेशनल एनर्जी भी आएगी, क्या होगी, रोटेशनल एनर्जी आएगी। लेकिन जब हम लोग काउंट करते हैं तो बेटा यहाँ पे तीन वेरिएबल्स हैं, क्या है, तीन हमारा क्या है, वेरिएबल्स हैं। अगर इनके एक्सपेंशन की मैं बात करूँ तो इसके अंदर क्या है, freedom, number of independent term in the expansion. तो यहाँ पे क्या होता है, अगर मैं डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करता हूं तो ये हमारी हो जाती है कि sir number of terms independent हमारी कितनी है एक्सपेंशन के लिए। तो यहाँ पे कितनी इंडिपेंडेंट है सर, तीन है। अगर तीन है तो एफ इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री। एफ इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री हमारा आ जाएगा। एफ इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, थ्री हमारा आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग जब डायएटॉमिक की बात करते हैं और डायएटॉमिक का नंबर हम लोग क्या लिया है सर, O2 लिया है। क्या लिया बेटा, O2 हम लोगों ने लिया है। अगर O2 की बात है तो सर देखिए, ये अगर ये O2 है, ये हमारे पास हो गया, तो सर ये इस तरफ भी मूव कर सकता है, ये इस तरफ भी मूव कर सकता है और ये इस तरफ भी मूव कर सकता है, यानी कि तीनों डायरेक्शन में मूव करेगा। अगर तीनों डायरेक्शन में मूव करेगा तो यानी कि सर ये हमारे पास क्या हो गई है, इसकी तीन डिग्री तो हमारे पास हो जाएंगी। लेकिन ये रोटेट भी तो कर सकता है। रोटेट का मतलब क्या हुआ, देखिए सर इस तरीके से रोटेट करेगा, इस तरीके से रोटेट कर सकता है, बट अगर ये यहीं की यहीं घूमेगा, यहीं की यहीं घूमेगा तो उसको हम लोग कंसीडर नहीं कर पाएंगे। यानी कि हमारी यहाँ पे जब सेकंड की मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे इंडिपेंडेंट जो हमारी टर्म्स हो जाती है कितनी हो जाती है, फाइव, यानी कि एफ इज इक्वल टू कितना हो जाता है, फाइव हमारा हो जाता है। कितना हो जाता है, एफ इज इक्वल टू फाइव हमारा हो जाता है। डाई एटॉमिक की बात करते हैं तब क्या हो जाता है, डाई एटॉमिक में हमारा एफ इज इक्वल टू कितना हो जाता है, फाइव हमारा हो जाता है। और जब पॉली एटॉमिक की बात करते हैं तो एफ इज इक्वल टू जो हमारा हो जाता है वो हो जाता है सिक्स। कितना हो जाता है, सिक्स। आप लोगों को ये याद रखना है, ये आपको याद रखना है अच्छे से, जिससे आप इजीली कैलकुलेट कर पाओगे। क्या है, ठीक है। अगर हमारा कोई हाई टेम्परेचर है, अगर हाई टेम्परेचर है तो उस टाइम पे क्या हो जाएगा, हाई टेम्परेचर अगर है तो उस टाइम पे क्या होती है, हम लोग जो यूज करते हैं उसके अंदर क्या होती है, हमारी जो डिग्री है वो दो बढ़ जाती है। क्या होती है, दो बढ़ जाती है, क्योंकि इसके अंदर हमारी जो आ जाती है वो आ जाती है वाइब्रेशनल, हमारी जो होता है डिग्री हमारी काउंट होने लग जाती है। क्या होती है वाइब्रेशनल, अगर हाई वोल्टेज की, हाई मैं टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ, किसकी बात कर रहा हूँ, हाई टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ, तो सब में दो ऐड कर देना। क्या करना, सब में क्या करना है बेटा, दो ऐड कर देना है। क्या करना है, सब में क्या करना है, दो ऐड कर देना है अगर हाई टेम्परेचर की बात है, हाई टेम्परेचर की बात कर रहे हैं तो क्या है, हाई टेम्परेचर की बात अगर कर रहे हैं तो इनमें क्या करना है, दो हमारे ऐड कर देना। क्लियर हुआ? अब एक चीज मुझे बताओ कि सर अगर हम लोग इसको देखना चाहें तो और कैसे देख सकते हैं, इसको हम लोग देखना चाहें तो और कैसे देख सकते हैं। आप लोगों को पता है कि अभी जब मैंने ये आपको लिखा रहा था तो यू मैंने ये क्या थी, ई की मैं बात करूं या यू की मैं बात करूं तो क्या था, ये ई इज इक्वल टू जो हमारा था ये हमारा क्या था सर, ये हमारा इक्वल्स टू था one upon two M V X square, ठीक है। ये मैं किसके लिए बता रहा हूं बेटा, मैं सबसे पहले बता रहा हूं मोनो के लिए, मैनो मोनो एटॉमिक के लिए। ये आप लोगों को याद रखना है क्योंकि यहीं से आप लोग सीधा सीधा कैलकुलेट कर पाओगे और सीधा सीधा आप लोगों को क्या रटना नहीं पड़ेगा। यहां से क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू हो जाएगा M V Y square plus में क्या हो जाएगा one upon two M V Z square. Clear हुआ? ये हमारे पास हो गया, ठीक है, ये हमारे पास हो गया। अगर ये हमारे पास है, आपको याद रखना है ये सिलेबस का पार्ट नहीं है, सिर्फ मैं ऊपर ऊपर से आपको समझा रहा हूं जिससे न्यूमेरिकल के अंदर आप लोगों से कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। अब एक चीज़ मुझे बताइए, जो ये ई है, ये जो हमारी ई है, इसको अगर मुझे लिखना हो तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं, वोल्टमान्स कांस्टेंट के फॉर्म में या टेम्परेचर के फॉर्म में अगर मुझे इसे लिखना है तो क्या लिख सकते हैं sir, one upon two K T लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, इसको अगर मुझे लिखना है क्या लिख सकता हूँ, one upon two K T, K T हो सकता है। टी हमारा क्या होता है, टेम्परेचर होता है, के हमारा क्या होता है सर, वोल्टमान्स कांस्टेंट हो जाता है। क्या हो जाता है, बोल्ट्जमान कांस्टेंट हमारा हो जाता है। और के हमारा क्या एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या है, ये हमारा क्या होता है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर है। और ये हमारा क्या है सर, बोल्ट्जमान कांस्टेंट, क्या है, बोल्ट्जमान कांस्टेंट हो गया। ये हमारा क्या होता है, बोल्ट्जमान कांस्टेंट होता है। अब एक चीज मुझे बताओ, ये हमने किसके लिए सर, एक मॉलिक्यूल्स की मैं बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं बेटा, एक मॉलिक्यूल की मैं बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं, यूएन, एक मॉलिक्यूल की मैं बात कर रहा हूं। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर एक मॉलिक्यूल है, किसकी बात कर रहे हो, एक मॉलिक्यूल की बात कर रहे हो। अब एक चीज मुझे बताओ, यू वन हो जाएगा, एक मॉलिक्यूल की अगर मैं बात कर रहा हूं तो भाई एक चीज मुझे बताओ, यू वन की अगर मैं बात कर रहा हूं, एक मॉलिक्यूल की बात कर रहा हूं, तो ये हमारा क्या हो जाता है, अगर इसको आप लोग देखोगे तो ये हमारा क्या हो जाता है इसके अंदर, तो चीजें कनेक्ट करो sir, one point two K T हमने लोगों ने लिख लिया है, यहाँ बोल्ट्जमान कांस्टेंट हो गया और एब्सोल्यूट टेम्परेचर हमारा हो गया। अगर बोल्ट्जमान कांस्टेंट और एब्सोल्यूट जो हमारा ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर है वो हमारे पास हो गया है, तो इसके बाद में क्या होगा सर, मॉलिक्यूल्स की अगर मैं बात करता हूँ तो ये हमारा क्या हो जाता है सर, थ्री बाई टू। अगर मैं सिर्फ फर्स्ट की बात करता हूँ तो कितना हो जाता है, थ्री बाई टू के टी होता है। यहाँ पे अगर ये जो एफ थ्री होता है, थ्री का मतलब क्या हुआ सर, हमारे यहाँ पे कितने हैं, एफ की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे किसकी, मोनो एटॉमिक की, तो ये तीन आ जाता है। अगर ये तीन है तो इसको आप लोग क्या लिख सकते हो sir, F by two K T लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो, एफ बाई टू के टी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो sir, F by two K T आप इसको लिख सकते हो। अब अगर ये एफ बाई टू के टी आपको लिखा हुआ है तो के आप लोगों का क्या हो सकता है, आप लोगों ने एक रिलेशनशिप पढ़ी होगी, रिलेशनशिप क्या कहती है कि सर के इज इक्वल टू होता है आर अपॉन एन। क्या होता है, के इज इक्वल टू क्या हो जाता है, आर अपॉन एन हमारा हो जाता है, आर अपॉन एन। आर हमारा क्या होता है, यूनिवर्सल हमारा गैस कांस्टेंट हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो यहां से देखिए, अगर मेरे को यहाँ पे के की जगह के के हमारे पास है, के के हमारे पास है, तो इसको हम लोगों को लिखना है तो हमारा क्या हो जाएगा, देखो आर अपॉन एन आप लोग इसको लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, आर अपॉन एन लिख सकते हो। अगर इसको आर अपॉन एन लिखोगे तो आप लोगों का ये क्या हो जाएगा भाई, के इंटू आर. अब एक चीज़ मुझे बताओ यहाँ पे कि सर इसको अगर मेरे को नंबर ऑफ आवोगा जो हमारे नंबर है कि मान लीजिए यहाँ पे एक की जगह बहुत सारे हों तो क्या हो जाएगा, एक की जगह बहुत सारे हों तो क्या हो जाएगा। लाइक मैं बोलता हूँ कि एन नंबर से मेरे पास क्या है, एन नंबर से, तो इसको एन से मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ। क्या करता हूँ, एन से मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो अगर एन से मल्टीप्लाई करता हूँ, मेरे पास एन नंबर है, लाइक ये तो मेरे किसके लिए हो गया, एक मोल के लिए। लाइक मैं बोलता हूँ एक एन एम के लिए मैं बात करता हूँ तो कितना हो जाएगा सर, इसको लिख दो एफ बाई टू, यहाँ से एन के और टी हमारा हो गया। अगर एन के टी है तो एक बात बताओ, के यहाँ पे है, एन यहाँ पे है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा आर, यानी कि सीधा सीधा मैं इसकी जगह इसको रिप्लेस कर सकता हूँ, क्या हो जाएगा F upon two R T, F upon two R T हमारे पास हो जाएगा। ये हमारे पास क्या हो जाएगा सर, डिग्री की मेरे को बात करनी है, एफ हमारी क्या हो जाती है, डिग्री हो जाती है, क्या हो जाती है, डिग्री हो जाती है। और ई हमारी क्या है, यहाँ पे एनर्जी की मैं बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा F upon two R T हमारा हो जाता है, क्या हो जाता है F upon two R T हमारा हो जाता है, ठीक है, ये हमारे पास हो गया। अब एक चीज़ सोचो कि सर अगर ये तो मेरे पास यहाँ पे हो गया, अब मुझे अगर मान लीजिए ये तो मैंने मोनो एटॉमिक के लिए बता दिया है, अब मुझे अगर डाई एटॉमिक के लिए निकालना है तो क्या होगा, देखो डाई एटॉमिक की अगर मेरे को बात करनी है, डायटोमिक के लिए मुझे बात करनी है तो डायटोमिक में क्या होगा सर, एफ हमारा कितना है, डायटोमिक की मैंने बात की है, एफ कितना है फाइव है, कितना है फाइव है, तो F by two R T कितना हो जाएगा भाई, सीधा सीधा हो जाएगा five by two R T. उसी तरीके से अगर मुझे इसको पॉली के लिए निकालना है, क्या निकालना है बेटा, पॉली के लिए निकालना है, तो पॉली के लिए कितना हो जाएगा sir, F upon two R T, सीधा सीधा कितना हो जाएगा सर, सिक्स है तो six by two R T. बोलो क्लियर है नहीं है, बोलो क्लियर है नहीं है, बोलो क्लियर है नहीं है। सीधा सीधा हम लोग निकाल देंगे, सीधा सीधा हम लोग क्या करेंगे, इसको निकाल देंगे। अब मान लीजिए और भी अगर मेरे पास है तो हम लोग क्या करेंगे, लाइक अगर मेरे पास एन नंबर्स हैं, ये तो हमारे किसके लिए, एक मोल के लिए, किसके लिए, एक मोल के लिए हम लोगों ने कर लिया, क्या क्या एक मोल के लिए हम लोगों ने इसको कर लिया है, एक मोल के लिए हमने लिख लिया है। अब आगे देखिए कि अगर मान लीजिए मेरे पास और भी चीज़ें हैं तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे इसके अंदर, तो सबसे पहले देखिए चीज़ें कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले अब क्या करें कि सर ये तो हम लोगों ने लिख लिया है, अब हम लोग करते हैं कि सर ये तो हम लोगों ने एक F by two R T जो है ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये क्या है इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, इसके थ्रू हम लोग सारी चीज़ों को निकाल सकते हैं, चाहे हमारे पास मोनोएटॉमिक हो, चाहे डायटोमिक हो, चाहे हमारे पास पॉलीएटॉमिक हो, किसी का भी अगर मुझे डिग्री ऑफ फ्रीडम पता है तो ईजिली मैं क्या है एनर्जी की बात कर पाऊंगा कि कितना उसके अंदर है। क्लियर हुआ? अब चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को अब जो बताने वाला हूं वो इंपॉर्टेंट है, specific heat capacity की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं? specific heat capacity की मैं बात करने वाला हूं। अब specific heat capacity की बात कर रहे हैं तो मेरे को एक चीज बताइए, heat कैसे ट्रांसफर होगी? सर दो तरीके से हो सकती है, या तो मैं डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के थ्रू कर दूं, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, या मैं work करके करूं। क्या करूं? work डन करके मैं करूं। मेरे पास क्या हुआ सर, अगर heat मुझसे कोई पूछेगा कि ट्रांसफर कैसे कर सकते हैं, या तो मैं क्या करूंगा बेटा, heat ट्रांसफर करूं, यानी कि डायरेक्ट ट्रांसफर कर दूं, ठीक है। या फिर मैं क्या करूंगा, सेकंड की अगर मुझे बोलेगा कोई तो एक मैं work डन के करके दूंगा। क्या होगा, work मैं करके काम करूंगा, ठीक है। अब मुझे एक चीज़ बताओ कि हम लोगों ने जब specific heat capacity की जब मैंने बात की थी तो आप लोगों को मैंने बताया था कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, वो हमारा होता है C is equal to Q upon M delta T. ये पिछले चैप्टर के अंदर पढ़ के आए हो, ये पिछले चैप्टर के अंदर पढ़ के आए हो सब लोग। अगर पढ़ के आए हो तो यहाँ पे सी हमारी क्या हो जाती है सर, specific heat capacity, ठीक है। और ये हमारा क्या होता है सर, ये हमारी हो जाती है heat, और ये हमारा क्या होता है मास, और मास कैसा है वन ग्राम के लिए मैं बात कर रहा हूं, और ये क्या होता है टेम्परेचर, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाता है टेम्परेचर। अब भाई एक चीज बताओ, ये तो हम लोगों ने फॉर्मूला देख लिया था, लेकिन अब एक चीज बताओ कि सर अगर मैं specific heat capacity की बात करता हूं और जब मैं बात कर रहा हूं कि सर मेरे पास टी है वो उसको अगर कांस्टेंट कर रहा हूं, थोड़ा सा दिमाग में लेके आना, यहीं पे चीजें क्लियर हो जाएंगी कि सर हमारे पास दो टर्म्स में काम में लेता हूं। एक हमारी होती है आइसोथर्मल, क्या होती है आइसोथर्मल होती है, जहां पे हम लोग टी को क्या कर रहे हैं कांस्टेंट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं आइसोथर्मल है। क्या है, एक हमारे पास होती है आइसोथर्मल की मैं बात कर रहा हूं। आइसोथर्मल कंडीशन का मतलब क्या हुआ कि सर जो टी है वो इज इक्वल टू कितना है जीरो है, यानी कि कांस्टेंट हम लोग ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं, टी हमारा क्या है कांस्टेंट है। क्या है बेटा, टी हमारा क्या है कांस्टेंट है, डेल टी हमारा क्या है कांस्टेंट है, ठीक है। अगर डेल टी कांस्टेंट है तो इसका मतलब क्या हुआ सर हमारा सी कितना आ जाएगा, सी हमारा कितना आ जाएगा भाई जीरो, जीरो रखोगे तो इनफाइनाइट, क्लियर बात है। उसके अलावा मान लीजिए अब मैं बोलता हूं सर मेरा क्यू है उसको मैं जीरो लेता हूं कि मेरी heat जो है उसकी मैं बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं बेटा, heat की मैं बात कर रहा हूं, यानी कि एडियाबैटिक है। क्या है, एडियाबैटिक है, एडियाबैटिक है तो इसके अंदर क्या हो जाएगा कि सर इसमें क्या हो जाएगा, हमारी heat कितनी हो जाएगी जीरो। क्यों हो जाएगी भाई heat, अगर ये है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर heat ट्रांसफर नहीं होगी, अगर heat ट्रांसफर नहीं होगी तो वहां पे heat कितनी हो जाएगी ओवरऑल, अगर मैं ट्रांसफर की बात कर रहा हूं तो जीरो, अगर जीरो है तो इसका मतलब हम लोग क्या बोलेंगे कि सर हमारा सी कितना आ जाएगा जीरो। अब हम लोग क्या बोल सकते हैं कि सर ये हमारी जो heat है ये हमारी जीरो से लेके इनफाइनाइट तक कुछ भी हो सकती है, जीरो से इनफाइनाइट तक कुछ भी हो सकती है, इसके अंदर कोई भी चेंज आ सकता है, कैसे भी ये हमारी आ सकती है। अब हम लोग जो बेसिकली इसको देखने वाले हैं ना वो दो टर्म्स में देखने वाले हैं, टू टाइप से हम लोग देखने वाले हैं। टू टाइप्स से कैसे देखने वाले हैं उसको देखिए। हम लोग जो बात करेंगे, या तो मैं बात करूंगा कि सर मैं क्या कर रहा हूं वॉल्यूम की बात करूंगा, एक तो वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में करूंगा, किसकी बात करूंगा, वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में बात करूंगा, और सेकंड जो मैं बात करूंगा बेटा वो मैं बात करूंगा प्रेशर के रिस्पेक्ट में। किसकी बात करूंगा, प्रेशर के रिस्पेक्ट में मैं बात करने वाला हूं। एक तो वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में और एक करने वाला हूं प्रेशर के रिस्पेक्ट में। यानी कि जब मैं बात कर रहा हूं कि अगर मेरे पास कांस्टेंट वॉल्यूम है, अगर मेरे पास कांस्टेंट वॉल्यूम है तो क्या होगा, अगर मैं बात कर रहा हूं देखिए एट, एट क्या है, एट कांस्टेंट वॉल्यूम अगर मेरे पास है, अगर कांस्टेंट वॉल्यूम है तो क्या बन जाएगा ये सीवी, क्या हो जाएगा सीवी इज इक्वल टू क्या बन जाएगा भाई, Q upon M delta T, ये हमारे पास हो जाएगा। क्लियर हुआ? अब इसी तरीके से अगर मेरे पास प्रेशर कांस्टेंट है तो हमारा क्या हो जाएगा, अगर मैं specific heat capacity की बात करता हूं, जब मेरा प्रेशर को मैं क्या कर देता हूं, कांस्टेंट कर देता हूं, अगर मैं प्रेशर को कांस्टेंट कर देता हूं, क्या बोलता हूं, प्रेशर को अगर मैं कांस्टेंट कर देता हूं तो क्या होगा, एट कांस्टेंट प्रेशर, अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो एक चीज मुझे समझाइए यहां से क्या होगा, अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो क्या हो जाएगा sir, CP is equal to क्या हो जाता है, Q upon M delta T। यानी कि सर अगर इसको मैं अगर स्पेसिफाई करूं, स्पेसिफाई करूं कि सर इसकी यूनिट क्या होगी दोनों की, इन दोनों की यूनिट क्या होगी, तो भाई एक चीज़ मुझे बताओ कि हम लोग जब Q की बात करते हैं, Q हमारी क्या heat है, क्या है बेटा, Q हमारी क्या heat है, और Q अगर हमारी heat है तो यहाँ पे देखिए इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो C इज इक्वल टू क्या है, Q upon M delta T। ठीक है भाई, यहाँ से देखिए सर अगर Q मेरी है तो ये क्या हो जाएगा, जूल हो जाएगा, ये हमारी क्या है, ग्राम के अंदर होगा, और ये क्या हो जाएगा सर, डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डिग्री सेल्सियस हमारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डिग्री सेल्सियस हमारा हो जाएगा। ठीक है, अब यहां से इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैं सिर्फ अब एक चीज और देख लो, एक चीज और देखो क्या कि मान लो अब मैं बोलता हूं कि मेरे पास एक ग्राम क्या है, एक ग्राम मास है, एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाना है, तो यहाँ पे सीवी किसके इक्वल हो जाएगी भाई, सीवी इक्वल टू हो जाएगा क्यू के, या हम लोग बोल सकते हैं क्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सीवी। और उसी तरीके से अगर यहाँ भी करना है तो क्यू इज इक्वल टू क्या हो जाता है, सीपी। बोलो क्लियर है नहीं? ये हमारे पास आ गई दोनों के सीपी और सीवी हमारा क्या होता है, कैसे हम लोग डिनोट करते हैं। अब सबसे बड़ी जो बात है ना इसके अंदर वो है कि सर हम लोगों को इसको मोलर के फॉर्म में लिखना है। क्या लिखना है, मोलर के फॉर्म में लिखना है। क्या करना है बेटा, मोलर के फॉर्म में हमें इसको लिखना है। क्या करना है, मोलर के फॉर्म में लिखना है। और मोलर हमारा क्या होता है, देखो इसको मुझे लिखना है sir molar specific heat capacity, heat capacity. ये आप लोगों के जो न्यूमेरिकल काम आते हैं ना उसके लिए मैं पूरा का पूरा आप लोगों का वो होती है ना मिट्टी भुरभुरी करना, वो सारे कर रहा हूं, जिससे क्या है आपके जितने भी कॉन्सेप्ट हैं, जितने भी सारे क्वेश्चंस हैं, सारे तैयार हो जाएं, कहीं कोई दिक्कत ना हो। अब मोलर की बात है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर मोलर का मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब हम लोग बोलेंगे कि सर टेम्परेचर एक मोल को हमें क्या करना है, इंक्रीज करना है, कि हम लोग एक मोल के लिए निकाल रहे हैं और उसको हम लोग देखना चाहते हैं, एक मोल के लिए निकाल रहे हैं, यानी कि सर इसको अब मैं क्या कर सकता हूं कि जब मैं इसको स्मॉल से लिख रहा हूं तो वहां पे मैं कैपिटल से लिख दूंगा, बात उतनी है, यानी कि चेंज हमें करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, चेंज हमें करना पड़ेगा। लाइक अगर हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे कि सर एक ग्राम हमारे पास कोई भी वॉल्यूम हमारे पास क्या था, मास था, उसका टेम्परेचर हमें एक डिग्री बढ़ाना था, तो उसके लिए जो रिक्वायर्ड heat थी ना वो इतनी थी। क्लियर बात है, वो हमारा क्या था, specific heat बोला जा रहा था। तो उसी प्रकार से क्या amount heat required to raise the temperature of one mole at gas by one degree, ठीक है, वन डिग्री हमें इंक्रीज करना है। तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर मैं बात करता हूं पहले केस में, पहला केस क्या हो जाएगा सर, यही चीज है, पहला केस क्या हो जाएगा, C V is equal to Q upon N delta T. Second case क्या हो जाएगा, जब हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, प्रेशर पे, तो C V is equal to Q upon N delta T. बोलो क्लियर है नहीं है? ये हमारे पास आ गया, क्या आ गया, एन डेल्टा टी हमारे पास आ गया। तो यहाँ पे देखिए क्या है, सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात क्या हुई कि सर यहाँ पे अगर हम लोगों ने इन चीज़ों को लिखा है तो यहाँ पे क्या हुआ कि सर हम लोग क्या कर रहे हैं, मोलर specific heat का मतलब क्या हुआ कि सर heat रिक्वायर्ड हमारा एक मोल जो है उसको एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए वो हमारा क्या हो गया, specific heat capacity हमारी हो जाती है। हम लोग मोलर की मैंने बात करी, यहाँ पे क्या है, एन मतलब क्या हो गया सर, नंबर ऑफ मोल हम लोग बात कर रहे हैं। अगर एक का है तो एक के लिए लिखेंगे, सीधी बात है, ठीक है, क्या है, एक के लिए लिखेंगे। जैसे आप लोगों को मैंने बताया था कि एक तो specific heat capacity थी और एक heat कैपेसिटी। Heat कैपेसिटी का मतलब क्या हुआ कि सर पूरा जो सिस्टम है, जितना मेरी बड़ी बॉडी है उसका सारे को इंक्रीज करना, उसके सारे को इंक्रीज करना। और अब हम लोग जब स्पेसिफिक की बात करते हैं तो स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है सर, एक पर्टिकुलर, एक अलग से, उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, स्पेसिफिक। क्या बोल देते हैं बेटा, स्पेसिफिक। जैसे अगर मुझसे कोई बोलता है कि मैं सौ लोग हैं मेरे पास, तो मैं बोलूंगा कि राम, राम का मतलब क्या हुआ, स्पेसिफिक। क्लियर बात है। उसी तरीके से मैं बात कर रहा हूं, जब specific heat capacity की बात की जा रही है तो उसका मतलब है कि मेरे पास जो एम है, एम का मतलब क्या हुआ, एक ग्राम। वैसे ही मैं किसके लिए बात कर रहा हूं, एक मोल के लिए। किसके लिए बात कर रहा हूं, एक मोल, यानी कि स्पेसिफिक की बात की जा रही है। किसकी बात की जा रही है, स्पेसिफिक पर्सन की बात की जा रही है। मेरे सामने जो भी कोई पर्सन है उसको स्पेसिफाई किया जा रहा है, स्पेसिफिक मैं बात कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं, स्पेसिफिक मैं उसको बात कर रहा हूं। क्लियर हुआ? लाइक मैं बोलूंगा कि मैं सिर्फ श्याम से बात कर रहा हूं, तो इस मतलब कि मैं किससे बात कर रहा हूं, इस स्पेसिफिक पर्सन है श्याम, उससे मैं बात कर रहा हूं। लेकिन मैं तो ये नहीं बोल रहा कि मैं पूरे हंड्रेड परसेंट लोगों से बात कर रहा हूं, मैं सिर्फ एक स्पेसिफिक पर्सन है श्याम, उससे मैं बात कर रहा हूं। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ या नहीं हुआ? अगर ये क्लियर हो गया है तो बस ये चीज़ हमारी क्या है, इसके अंदर सीपी की बात करनी है। ये हमारी क्या है, सीपी की बात करते हैं, ये हमारी सीपी की बात हो जाती है। अब इसके अलावा अगर मुझसे कोई पूछ लेता है कि सर इनके बीच में रिलेशन क्या होती है, तो बेटा एक रिलेशनशिप और होती है, वो आपको याद रखना है, जो हमारी क्या हो जाती है, देखो CP minus CV is equal to R. ये आप लोगों को न्यूमेरिकल पर्पज के लिए मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इतनी नहीं है, क्योंकि इनका डेरिवेशन आप लोगों के काम का नहीं है, इसलिए मैंने क्या बताया सीपी माइनस सीवी हमारा हो जाएगा। फॉर एनी गैस के लिए मैं बात कर रहा हूँ। अब यहाँ से देखिए, अगर मुझे यहाँ पे सीवी निकालना है तो सीवी क्या हो जाएगा, सीवी की अगर मुझे बात करनी है तो क्या हो जाएगा, देखो इसके लिए क्या हो जाएगा sir, Q is equal to C V N, ये हमारे पास हो गया। अगर मुझे यहाँ पे निकालनी है, इसके लिए निकालनी है तो इसके लिए भी मैं निकाल सकता हूँ। क्या हो जाएगा, Q is equal to क्या हो जाएगा, C P and del T. बोल क्लियर है नहीं? क्योंकि अगर मैं बात कर रहा हूँ, किसकी बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं अगर बात कर रहा हूँ तो ये अब एक चीज़ अक्सर ये तो क्यों हम लोग कैसे स्पेसिफाई करेंगे किसके लिए कौन सा है, तो एक चीज़ मुझे बताओ, ये किसके लिए, वी के लिए तो इसको मैं वी कर देता हूँ, ये पी के लिए तो इसको पी कर देता हूँ, बस इसको वी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ईजिली आप लोग कैलकुलेट कर पाओगे, ईजिली क्या कर पाओगे, कैलकुलेट कर पाओगे। तो ये हमारे क्या है, कुछ स्पेसिफिक के फॉर्मूले हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। ये तो हमारे हो गई specific heat capacity. अब मेरे को बात करता हूं एक और चीज़, देखिए अब एक और चीज़ मैं आपको इसमें समझाने की कोशिश करता हूं, थोड़ा सा मैं इसको रफ करके इस तरफ लिख देता हूं क्योंकि इसी के अंदर मैं work का कॉन्सेप्ट आप लोगों को सिखाना चाह रहा हूं। क्या मैं work का कॉन्सेप्ट है वो आप लोगों को सिखाना चाह रहा हूं। तो सबसे पहले देखिए मैंने आप लोगों को समझा ही दिया है, इसको मैं इधर लिख देता हूँ, इसको मैं इधर लिख देता हूँ। तो देखिए इसको मैं क्या करता हूँ, इधर लिख देता हूँ। तो क्या लिखा है मैंने वहाँ पे, यहाँ पे लिखा है सीवी, एक सेकेंड बेटा, देखिए मैंने आप लोगों को वहां पे क्या बताया है, मोलर के लिए, मोलर के लिए बताया है, क्या बताया, मोलर के लिए बताया है मैंने, किसके लिए बताया, मोलर के लिए, ठीक है, मोलर के लिए बताया है, molar specific heat capacity, clear है। ये हमने क्या बताया सर, ये सीवी इज इक्वल टू क्या था, क्यू अपॉन में एन डेल्टा टी। उसी प्रकार से सीपी मैंने लिखा है क्या था, क्यू अपॉन में एन डेल्टा टी, क्लियर है। और मैंने एक दोनों की रिलेशन बताई थी, वो रिलेशन क्या थी, CP minus CV is equal to R. इन दोनों की एक रिलेशनशिप मैंने बताई थी, इनको याद कर लेना है। उसके अलावा एक और चीज़ मैंने बताई है, क्या बताई है सर, क्यू वी और सी वी का रिलेशन जो है वो लिखा है मैंने, क्या लिखा है, यहाँ से आप इसको लिख सकते हो किस फॉर्म में sir, Q V is equal to क्या हो जाएगा, C V C V C V and delta T, और ये क्या हो जाएगा, Q P is equal to C P and delta T. Clear है। ये हमारी है, ये हमारी जो रिलेशनशिप है वो मैंने यहाँ पे लिख दी है। अब हम लोग इधर चलते हैं, ये सारा का सारा आप लोगों ने लिख लिया होगा, ऑब्वियसली बात है। चलो मैं एक बार वापस लिख देता हूँ जो भी चीज़ है, थोड़ा सा थोड़ा सा मैं फटाफट से लिख देता हूँ जिससे आपको दिक्कत ना हो। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया था, specific heat capacity बता रहा था, इसके अंदर मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें समझा दी थी, बट जो मेजर जो फॉर्मूला है ना वो मैं लिख देता हूँ जिससे आपको दिक्कत ना हो। तो ये हमारा क्या था, सी इज इक्वल टू क्या था, Q upon M delta T था, ठीक है। वो मैंने आप लोगों को लिखा दिया, बट एक बार आप लोग कॉपी उससे कर लीजिएगा क्योंकि वो मिट चुका है थोड़ा सा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, मैंने आप लोगों को बताया था कि सीवी अगर कांस्टेंट वॉल्यूम है, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, Q upon M T delta T. उसके अलावा मैंने क्या बताया था, एक बताया था सीपी, सीपी हमारा क्या था, Q अपॉन में M डेल्टा T। बोलो क्लियर है नहीं है? ये मैंने दोनों रिलेशन बताई थी। उसके अलावा मैंने आपको बोला था कि ये तो हमारी रिलेशन हो गई है, ये हमारी रिलेशन हो गई है। उसके अलावा मैंने एक आप लोगों को दो चीज़ और बताई थी कि इसकी लिमिट कहाँ से, जीरो से इनफाइनाइट कुछ भी हो सकती है, जीरो से इनफाइनाइट हमारी कुछ भी हो सकती है, जीरो से इनफाइनाइट कुछ भी हमारी हो सकती है, ठीक है। उसके अलावा फिर मैंने आप लोगों को मोलर हीट के बारे में बताया था, क्या है ये पूरा का पूरा लिख लीजिएगा। मैंने फिर मैं आप लोगों को मोलर specific heat के बारे में बताया था, मोलर specific heat capacity के बारे में बताया। ये हमारी क्या होती है, ये हमारी हो जाती है सर, इसके अंदर अगर मैं देखूं मोलर specific heat capacity, ये हमारी क्या हो जाती है, मोलर specific heat capacity. इसको मैंने आप लोगों को बताया था कि एक मोल के लिए यानी कि capital C V is equal to Q upon में एन डेल्टा टी था। उसी प्रकार से सी पी यानी कि कांस्टेंट प्रेशर की मैं बात कर रहा हूँ तो क्यू अपॉन में क्या था, एन डेल्टा टी था। क्लियर है। अब मुझे एक रिलेशनशिप बताई थी मैंने आप लोगों को, क्या था, C P minus C V is equal to था आर। क्लियर है, इज इक्वल टू क्या है, आर है, ठीक है, ये हमने बताया। और यहाँ से हम लोग बात किए थे कि सर ये Q V is equal to क्या होता है, C V N delta T. उसके अलावा ये क्या है, Q P is equal to N C P delta T. ये हमने ये कुछ रिलेशनशिप मैंने आप लोगों को बता दिया। अब मैं बात कराने वाला हूं आप लोगों से work की। किसकी बात कराने वाला हूं, work की बात कराने वाला हूं कि work हमारा क्या होता है। अब इतना तो समझ गए कि सर work का मतलब होता है एफर्ट्स लगाना। क्या होता है work का मतलब होता है एफर्ट्स लगाना। क्या होता है work का मतलब होता है एफर्ट्स लगाना। अब एफर्ट्स कैसे लगते हैं उनको देखिएगा। लाइक मैं बोलता हूं कि सर मेरे पास जब भी कोई एनर्जी होती है, जब भी मेरे पास कोई एनर्जी है, कैसे समझोगे, देखो work का मतलब क्या हुआ कि सर अगर मैं किसी भी सिस्टम को heat देता हूं, किसी भी सिस्टम को अगर मैं heat दे रहा हूं तो heat देने पर क्या होगा, या तो सिस्टम से heat ली जाएगी या सिस्टम को heat दी जाएगी, दो ही चीज होती है। या तो सिस्टम से heat ली जाएगी या सिस्टम पे heat दी जाएगी, दो ही चीज हुआ, या तो ली जाएगी या दी जाएगी। क्लियर है। अब क्या हुआ सर मैं work की बात कर रहा हूं, work का मतलब क्या हुआ, या तो मैं सिस्टम के थ्रू work करवा सकता हूं या सिस्टम के थ्रू work ले सकता हूं, दो चीजें सर। एक तो मैं खुद उससे लूं और एक मैं करवा रहा हूं उससे, दो चीज हुई, दो चीज हुई। अगर दोनों चीजें हैं तो हम यहां से देखिए, देखो एक सिस्टम हमें दे रहा है या फिर हम सिस्टम को दे रहे हैं, दोनों में तो बात बराबर है। कैसे देखो कि सर मैं बोलता हूं कि मेरे पास क्या है, एक पूरा का पूरा क्या है, एक कंटेनर है। कंटेनर के ऊपर मैंने क्या किया है, कंटेनर के ऊपर बेटा मैंने लगा दिया है एक पिस्टन, ये लगा दिया है मैंने पिस्टन। क्लियर है, ये हमारे क्या है, पिस्टन है। पिस्टन के अंदर क्या है सर, ये है मेरी गैस, गैस है। अब गैस के अंदर क्या है सर, ये हमारी क्या है, गैस है, और ये गैस का कुछ ना कुछ प्रेशर है, मैंने गैस प्रेशर इसको लिख दिया। क्लियर हुआ। अब यहाँ पे क्या हुआ कि सर मैं क्या कर रहा हूं, इसके अंदर चीजें देखना चाहता हूं कि क्या हुआ। लाइक कैसे कि हम लोगों ने क्या किया, इसको कुछ heat दी, मैंने क्या किया, कुछ heat इसको दे दी है। अब ऊपर से क्या हो रहा है सर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर काम कर रहा है, तो ये क्या करेगा, इसको नीचे लेके आ रहा है। क्या कर रहा है, नीचे लेके आ रहा है। अब हमने इसको heat दे दी और heat हमारी क्या हुई, दो जगह खर्च हुई है। क्या हुई है, heat हमारी क्या हुई है, दो जगह खर्च हुई है। या तो सिस्टम क्या करेगा, अपने आप अपने में डिसॉल्व कर ले, या फिर क्या करेगा, इसको ऊपर खिसकाने में कर ले, क्योंकि ये काम कर रहा है इसको कंप्रेस करने का। कंप्रेस कर रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, इसका वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, और वॉल्यूम अगर डिक्रीज होगा तो ऑब्वियसली बात है कि सर फिर इसको कंप्रेस ही करेगा। तो हम लोग क्या बोलते हैं सर, यहाँ से क्या हुआ कि वो एनर्जी जो दी है वो एनर्जी क्या कर रही है, इसको अपोज कर रही है। क्या कर रही है, अपोज कर रही है। अपोज का मतलब क्या हुआ, इसको ऊपर की तरफ खिसका रही है, और जब इसको ऊपर की तरफ खिसका रही है तो इसका मतलब क्या हो गया कि सर हमारे यहाँ पे वॉल्यूम में चेंज आ जाएगा। क्या होगा, वॉल्यूम में चेंज आ जाएगा। और वॉल्यूम में कितना चेंज आ जाएगा कि sir V final minus V I, और ये चेंज कैसा होगा, पॉजिटिव चेंज होगा। क्या होगा, पॉजिटिव चेंज हमारा होता है। क्या होता है, पॉजिटिव चेंज हमारा होता है। ठीक है, क्या होता है, पॉजिटिव चेंज होगा। अब इसी तरीके से मैं एक एग्जाम्पल और लेता हूं। क्या करता हूं, एक एग्जाम्पल और लेता हूं। अब एक चीज और देखो, अब इसको मतलब क्या हुआ सर, work डन हुआ है। work डन मतलब क्या हुआ, हमने तो सिर्फ एनर्जी दी, सिस्टम ने work डन किया। क्लियर हुआ, work डन किया। अब हम लोग क्या करते हैं, एक एग्जांपल और लेता हूं कि सर मैं बोलता हूं कि लाइक मेरे पास क्या है, कोई भी यहाँ पे एक सिस्टम है, उसके सेम यही है कि सर इसका ये हमने क्या किया, कनेक्ट कर दिया, इस पे क्या एक पिस्टन कनेक्टेड है। ठीक है, अब ये पिस्टन कनेक्टेड है, इसके अंदर क्या है, गैस है। अब गैस है सर, अब की बार क्या हुआ कि हमने सिस्टम से थोड़ी एनर्जी को ले लिया है, और सिस्टम से मैंने क्या किया, एनर्जी को ले लिया है, और सिस्टम से जब मैं एनर्जी लूंगा तो ये क्या करेगा सर, कंप्रेस करेगा, इसको नीचे की तरफ लेके आएगा, और नीचे की तरफ लेके आएगा तो इसका मतलब क्या हुआ सर, जो डेल we में चेंज आएगा वो कितना आएगा सर, हमारा हो जाएगा V final minus V I, और ये हमारा आ जाता है नेगेटिव। क्या हो जाता है, नेगेटिव हमारा आएगा। क्या आएगा, नेगेटिव हमारा आएगा। यानी कि सर अब क्या हुआ है, नीचे की तरफ उसको ले गया है। क्या करा है, नीचे की तरफ उसको ले गया है। क्या किया, नीचे की तरफ हमने क्या किया है, उसको ले गए हैं। गैस हमारी क्या हो रही है, कंप्रेस्ड हमारी हो रही है। क्या हो रही है, गैस हमारी क्या हो रही है, कंप्रेस्ड हमारी हो रही है। अब देखो दो चीजें कि सर हमारा work डन क्या होता है। देखो दो चीजें सर, work हमारा जो होता है वो हमारा क्या होता है, इसको समझना चाहेंगे तो सर फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, बोलो क्लियर है नहीं है, यही हमारा होता है। work की अगर मैं बात करता हूं क्या होता है सर, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। बोलो कितने लोगों को याद है, कितने लोगों को याद है ये? अगर ये याद है तो यहीं पे एक चीज को कनेक्ट करना मेरे भाई, चीजें और आसानी से आएंगी। कैसे सर, work डन का मतलब क्या हुआ कि sir force into displacement. Force कौन सा है सर, प्रेशर वाला है, पी है, और डिस्प्लेसमेंट किस में हो रहा है, वी में। यानी कि सर हमारा क्या हो जाएगा, work डन की अगर मैं बात करता हूं तो work डन हमारा क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा पी डी वी। क्या हो जाएगा, पी मैं डेल we इसको लिख सकता हूं। work डन की अगर मैं बात करूं तो work डन हमारा क्या हो जाएगा, डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी और ये डेल we. क्लियर है? डेल we का मतलब क्या हुआ, चेंज, और पी का मतलब जो उसके ऊपर प्रेशर हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, ये हमारा क्या हो जाएगा, पी डेल we हमारा हो जाएगा। अब दोनों केसों में देखना, दोनों केसों में देखना कि सर यहां पे work डन कितना आएगा, पी डेल we है, डेल we positive है यानी कि सर पॉजिटिव, यहाँ पे अगर मैं देखता हूं तो work डन क्या आएगा सर, यहाँ पे work डन की बात करेंगे तो ये नेगेटिव है तो डब्ल्यू कितना आ जाएगा, बोलो क्लियर है नहीं है, बोलो क्लियर है नहीं। ये केमिस्ट्री और फिजिक्स की जो मैं बात कर रहा हूं ये दोनों के दोनों एक दूसरे से अलग-अलग डिफरेंट होते हैं दोनों, लेकिन जब हम लोग इनको कंबाइंडली आप पढ़ोगे तो उसके अंदर भी क्या होता है कुछ कंडीशन। अभी मैंने क्या किया है, ये जो सिस्टम हमारा क्या कर रहा है, सिस्टम से हम लोग एनर्जी ले रहे हैं या सिस्टम को दे रहे हैं, उस चीज़ पर डिपेंड कर रहा है। लाइक मैं बोल सकता हूं कि work done by the gas system, ये हमारा क्या है। अब यहां पे देखो, यहां पे क्या हुआ सर, जो work डन किसने किया है, work done by gas system, यहाँ पे गैस सिस्टम ने किया है, गैस यानी कि हम लोग बोल सकते हैं इस सिस्टम को ब्रैकेट में रख लो, गैस ने किया है, work डन बाय गैस यानी कि गैस ने work डन किया है, हमने कोई एफर्ट नहीं लगवाए। और उसके बाद में सेकंड केस ले रहे हो, उसमें हमारा क्या है, सेकंड केस की अगर मैं बात करता हूं तो ये हमारा हो जाएगा कि sir work done on gas, यानी कि सर हमारी गैस के ऊपर work डन हुआ है। आपकी बात क्या हुआ है, work done on gas. अब की बार क्या हुआ है, गैस के ऊपर work हुआ है, इसलिए हम लोगों ने इसको बोल दिया है, इसको हमने क्या किया है, इसको बोल दिया है, ठीक है। तो ये आप लोगों को work है उसको समझ लेना। एक और होता है, एक एग्जाम आ जाता है एग्जाम में कि सर ऐसे कोई ग्राफ हमें दे दिया और ग्राफ के अंदर लाइक इस तरीके से और हमसे इसका एरिया पूछ लेता है, तो इसको भी आप लोग कैसे निकालोगे, इसको निकालने के लिए आप लोगों को इंटीग्रेशन की हेल्प लेनी पड़ेगी। क्या लेनी पड़ेगी, इंटीग्रेशन की हेल्प लगनी पड़ेगी। और टोटल जो work डन होगा, क्या होगा, जो टोटल work डन जो होगा, work डन वो हमारा होता है total work done is equal to हो जाएगा पी डी वी। बस ये याद रखना, इसके अंदर सॉल्व कर देना, पूरा सॉल्व हो जाएगा, पूरा का पूरा सॉल्व हो जाएगा, पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, सॉल्व हमारा हो जाता है, ये हमारा हो जाता है पूरा का पूरा सॉल्व। अब ये हमारा क्या हो गया, पूरा का पूरा हमने बोला कि सर ये हमारी हो गई specific heat, work, इन सारी चीज़ों को मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा दिया है, इनको मैंने क्या किया है अच्छे से आप लोगों को समझा दिया है, ईजिली आप लोग क्या है कर पाओगे, ठीक है, इजीली क्या कर पाओगे, काम कर पाओगे, ठीक है, इजीली क्या है कर पाओगे यहाँ पे। अब चलिए आगे देखते हैं, और अब हम लोग जो देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं सर यहाँ पे first law of thermodynamics, और इसी को हम लोग बोल देते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। क्या होता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, यानी कि सर एनर्जी को क्या है कंजर्व रखना है, क्या रखना है, एनर्जी को क्या करना है, कंजर्व रखना है। तो इसके अंदर क्या होती है, हम लोग बोल सकते हैं, इसी को बोल देते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। कैसे देखिए, मान लीजिए मैंने सिस्टम को heat दिया, मान लीजिए सिस्टम को मैंने heat दिया, अब ये जो सिस्टम को heat दिया है ये कहाँ कहाँ जा सकती है, या तो सर सिस्टम work कर सकता है या फिर क्या कर सकता है, internal energy है उसको दे सकता है।
कैसे कि सर मेरे पास किसी ने चॉकलेट दिया, थोड़ा सा सोचना, मेरे को किसी ने चॉकलेट दिया, या तो मैं चॉकलेट को खुद खा के अपनी एनर्जी बढ़ा सकता हूँ या मेरी जो दोस्त है उसको मैं दे सकता हूँ। क्लियर बात है, दो चीजें हैं, या तो मेरे को कोई अगर एनर्जी दे रहा है उसको मैं ले सकता हूँ या मेरे दोस्त को दे सकता हूँ। ऐसा थोड़ी है कि आधा मैं ले लूँ आधा मेरे दोस्त को दे दूँ, हो सकता है सर ऐसा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल हमने माना कि सर हाँ ये हो सकता है। क्लियर बात है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये हमारा क्या हो गया सर, ये हमारी हो गई है heat, heat, और ये हमारा क्या हो गया सर work, ये हमारा क्या हो गया है work, और ये हमारा क्या है सर इंक्रीज और decrease in internal energy, internal energy. तो ये हमारा क्या होता है, ये इसका first law of thermodynamics होता है, work done by the system, और ये जो internal energy of the system. बस ये आपको याद रखना, ये हमारा क्या होता है first law of thermodynamics होता है, जिसको हम लोग बोल देते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, यानी कि एनर्जी क्या है कंजर्व रहती है। क्या होती है एनर्जी हमारी, क्या होती है कंजर्व रहती है, इसको हम लोग बोल देते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। यानी कि सर अगर मैंने किसी भी सिस्टम को एनर्जी दे रहा हूँ, देखो कैसे एग्जाम्पल लो कि सर मेरे पास ये कोई सिस्टम है, ये मेरे पास क्या है कोई सिस्टम है, अगर इसके अंदर मैंने एनर्जी दिया, एच जो एनर्जी दिया है, अब एक चीज़ सोचो कि सर अगर इसके ऊपर कोई भी पिस्टन लगा हुआ है, इसके ऊपर पिस्टन लगा हुआ है और पिस्टन क्या कर रहा है इसको प्रेस कर रहा है, इसको प्रेस कर रहा है, अगर मैंने इसको एनर्जी दी है तो ये क्या करेगा सर उसका अपोज करेगा, और अपोज का मतलब क्या हुआ कि work करेगा, उसके खिलाफ जाएगा, work करेगा, तो ये हमारी किसमें चली गई work में, और क्या करेगा कुछ एनर्जी को क्या करेगा ये इंटरनली रख लेगा, कुछ एनर्जी को क्या करेगा इंटरनली रख लेगा, और जब इंटरनली रख लेता है तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं सर, उसको हम लोग बोल देते हैं internal energy. क्या बोल देते हैं internal energy हम लोग उसको बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं internal energy हम लोग बोल बोल देते हैं। तो बेटा ये पूरा का पूरा हमारा क्या है thermodynamics का फर्स्ट लॉ है। इससे पहले मैंने सारी चीज़ों को specific heat को मैंने आप लोगों को अच्छे से बता दिया, जितने न्यूमेरिकल्स बढ़ सकते हैं उन सभी फॉर्मूलों को मैंने लिखवा दिया। फिर मैंने उससे पहले आप लोगों को ये जो हमारी अलग अलग जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है उनको मैंने समझा दिया कि कैसे आप लोग इसको लिखते हो, डिग्री ऑफ फ्रीडम को मैंने समझा दिया, ठीक है, अच्छे से समझा दिया है। उसके अलावा मैंने आपको कोई heat और ये कैसे होती है सबको मैंने अच्छे से समझाया है, एग्जाम्पल के थ्रू समझा दिया है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद adda247 school से जुड़ने के लिए। अगर कहीं भी कोई डाउट रहता है तो उसको आपको कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखना है, और उसके अलावा जो हमारा डाउट सेशन होता है उसको जरूर अटेंड करना है, जिससे क्या है आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं और ईजिली आप अपने एग्जाम के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएं। Again thank you so much.